पायनि नुपुर मंजु बजै, कटिकिंकनी के धुन की मधुराई। सांवरे अंग लसै पट पीत हिये हुलसै बनमाल सुहाई। माथे किरीट बजे दुंग चंचल, मंद हंसी मुख चंद जुनहाई। जय जगत मंदिर दीपक सुंदर, श्री ब्रजदुल देव सहाय। प्रस्तुत Saviayya रीतिकालीन कवि देव के द्वारा रचित है और इसे हमारी पाठ्य पुस्तक kshitij भाग 2 में संकलित किया गया है। कवि ने श्री कृष्ण के बाल रूप की अद्भुत सुंदरता का वर्णन इस सवैये में किया है। कवि कहता है कि श्री कृष्ण के पांव की पाजेब जो उनके चलने पर बजने के कारण अत्यंत सुंदर ध्वनि उत्पन्न करती है। उनकी कमर में करघनी है जो मीठी धुन पैदा करती है। उनके सांवले सलोने अंगों पर पीले रंग के वस्त्र शोभा देते हैं। उनकी छाती पर शोभा देती हुई फूलों की माला मन में प्रसन्नता उत्पन्न करती है। उनके माथे पर मुकुट है और उनकी बड़ी बड़ी आंखें हैं जो चंचलता से भरी हुई हैं। उनकी मंद मंद हंसी उनके चांद जैसे सुंदर चेहरे पर चांदनी की तरह फैली हुई है। संसार रूपी इस मंदिर में दीपक के समान जगमगाते हुए अति सुंदर श्री कृष्ण की जय जयकार हो। देव कहता है कि जीवन में सदा ही श्री कृष्ण उनकी सहायता करते रहे।